प्रिय विद्यार्थियों, आज हम महाकवि भारवि प्रणीत किरातार्जुनीयम् महाकाव्य के प्रथम सर्ग के अंतर्गत 26वें श्लोक का अध्ययन करेंगे। प्रतिपक्ष का अर्थात शत्रु दुर्योधन का भेद वृत्तांत गुप्तचर किरात से जानकर और तदर्थ उसे पुरस्कृत करके युधिष्ठिर ने पत्नी द्रौपदी और अपने अनुजों के समक्ष इस शत्रु विषयक वृत्त को बताया। इस प्रसंग का वर्णन करते हुए महाकवि भारवि कहते हैं, इतीरयित्वा गिरमात सत्क्रिये गतेऽथ पत्यौ वनसन्निवासिनां प्रविश्य कृष्णासदनं महीभुजा तदा चचक्षेऽनुजसन्निधौ वच। इतीरयित्वा, इसका संधि विच्छेद है इति प्लस ईरयित्वा, दीर्घ संधि है, अक सवर्णे दीर्घ। गिरम महलंत हो जाएगा, आ निकलेगा आत सत्क्रिये। गतेथ, गते प्लस अथ पूर्व रूप संधि हो रही है एंग पदांतादति सूत्र से। तद प्लस आचचक्षे प्लस अनुज सन्निधौ, इस तरह से इसका विच्छेद होगा। अन्वय है इसका अथ वन सन्निवासीनां पत्यौ इति गिरम ईरयित्वा आत्तसत्क्रिये गते महीभुजा कृष्णासदनं प्रविश्य अनुज सन्निधौ तद्वचः आचचक्षे। अथ आनंतर्य अथ का वाचक अथ अव्यय शब्द है, अथ यानी इसके बाद। वन सन्निवासीनाम, सन्निवासीनाम सम उपसर्ग और नि उपसर्ग पूर्वक वस धातु से णिनि प्रत्यय होकर षष्ठी विभक्ति बहुवचन में सन्निवासीनाम रूप बनता है। वने सन्निवसन्ति इति वन सन्निवासिनः तेषां वन सन्निवासीनाम। वन सन्निवासीनाम का अर्थ है वनवासियों के, वन में रहने वाले लोगों के, वनचरों के। पत्यौ इकारांत पुल्लिंग पति शब्द की सप्तमी का एक वचन है पत्यौ। पति का अर्थ होता है स्वामी। वन सन्निवासीनाम पत्यौ का अर्थ है वनवासियों के स्वामी, वनचरों के स्वामी। यहाँ वन सन्निवासीनाम पद में षष्ठी शेषे से संबंध में षष्ठी विभक्ति हुई है।
इति, इति अव्यय शब्द है, इसका अर्थ है इस प्रकार। गिरम रकारांत स्त्रीलिंग गिर शब्द की द्वितीया विभक्ति एक वचन का रूप है गिरम। गिहि गिरो गिरह, गिरम गिरौ गिरह, इस तरह से रूप चलते हैं इसके। गिरम का अर्थ है वाणी को, वचन को, वाक्य को। ईरयित्वा, ईर कथने, ईर धातु का अर्थ होता है कहना, उच्चारण करना। प्रेरणार्थक ईर धातु से त्वा प्रत्यय होकर ईरयित्वा शब्द बनता है। ईरयित्वा का अर्थ है कहकर। आत्मसत्क्रिये सदसती चादरानादर्यो, इस प्रकार सत और असत पदों का क्रमशः आदर और अनादर अर्थ में प्रयोग होता है। अतः सत यानी आदर। सतः क्रिया इति सत्क्रिया, सत्क्रिया अर्थात सत्कार, आदर, सम्मान, पुरस्कार, पारितोषिक। आत्त आंग उपसर्ग पूर्वक दा धातु से त प्रत्यय होकर आत्त। आत्त का अर्थ होता है ग्रहण कर लिया गया, ग्रहित, प्राप्त कर लिया गया। आत्ता सत्क्रिया येन स आत्मसत्क्रियः तस्मिन् आत्मसत्क्रिये। आत्मसत्क्रिये यहाँ पत्यों के विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुआ है। आत्मसत्क्रिय का अर्थ है पुरस्कार प्राप्त करके। गते, गम धातु से त प्रत्यय होकर गत, कत प्रत्यांत गत की पुल्लिंग में सप्तमी का एक वचन है गते। गते यानी चले जाने पर। यहाँ पत्यौ जो कि करता है, आत्मसत्क्रिय जो पत्यौ का विशेषण है और गते यह क्रिया है। इन तीनों में जो सप्तमी विभक्ति प्रयुक्त हुई है उसका कारण है यस्य च भावेन भाव लक्षणम, यह कारक सूत्र। इसी को भावे सप्तमी या सती सप्तमी के नाम से जाना जाता है। महीभुजा, महिम भुनक्तीति अथवा महिम भुंक्ते इति महीभुक। पृथ्वी को भोगने वाला, पृथ्वी पर राज्य करने वाला, भूमि पर शासन करने वाला है महीभुक। महीभुक यानी राजा। मही उपपद पूर्वक भुज धातु से क्विप प्रत्यय होकर महीभुज शब्द बनता है। महीभुज की तृतीया का एक वचन है महीभुजा, राजा के द्वारा। कृष्णा सदनम, कृष्ण वर्ण अस्या अस्ति इति कृष्णा। कृष्णा द्रौपदी का नामांतर है, जिसे भगवान श्री कृष्ण अपनी सखी कहा करते थे। कृष्णायाः सदनम इति कृष्णा सदनम। सदन का अर्थ होता है भवन। कृष्णा सदनम द्रौपदी के भवन।
में। प्रविश्य प्र उपसर्ग पूर्वक विश धातु से ल्यप प्रत्यय होकर प्रविश्य रूप बनता है। प्रविश्य का अर्थ है प्रवेश करके। अनुज सन्निधौ, अनुज अनु उपसर्ग पूर्वक जन धातु से ड प्रत्यय होकर अनुज। अनु अर्थात पश्चात जायन्ते ये ते अनुजाः, जो बाद में जन्म लेते हैं, बाद में पैदा होते हैं, वे हैं अनुज अर्थात छोटे भाई। सन्निधि समुपसर्ग और नि उपसर्ग पूर्वक धा धातु से की प्रत्यय होकर पुल्लिंग में सन्निधि शब्द बनता है। सन्निधि का अर्थ होता है सानिध्य, समीपता, सामीप्य। अनुजानाम सन्निधि इति अनुज सन्निधि, तस्मिन् अनुज सन्निधौ। अधिकरण में सप्तमी हुई है यहाँ पर। अनुज अनुज सन्निधौ का अर्थ है अनुजों के सानिध्य में। तद्वचः तस्य वचः इति तद्वचः, उसके वचन को, उसके वाक्य को, वनेचर द्वारा उक्त वचन को। वनेचर के चले जाने पर उसके परोक्ष में गुप्तचर के कथन के लिए आया है तद्वचः। आचचक्षे, आचचक्षे क्रियापद है। आंग उपसर्ग पूर्वक चक्ष धातु से लिट लकार में प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है आचचक्षे। आचचक्षे का अर्थ है कहा, कहने लगे। एक बार फिर से अर्थ है इसका। अथ इसके बाद वन सन्निवासी नाम पत्यौ, वन सन्निवासी नाम वनवासियों के पत्यौ स्वामी के, इति गिरम ईरित्वा, इति गिरम इस उक्त वचन को ईरित्वा कहकर आत्मसत्क्रिय तथा पुरस्कार प्राप्त करके गते चले जाने पर महीभुजा महाराज युधिष्ठिर कृष्णासदनम प्रविश्य द्रौपदी के भवन में प्रवेश करके अनुज सन्निधौ अपने भीम अर्जुन आदि अनुजों के सानिध्य में तद्वचः उस वनेचर के द्वारा उक्त वचन को आचचक्षे कहने लगे। इतीरयित्वा गिरमात्सत्क्रिये इत्यादि कथन में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है, क्योंकि यहाँ र त आदि वर्णों की आवृत्ति हुई है। प्रस्तुत पद्य वंशस्थ छंद में निर्मित है, जिसका लक्षण है जतौ तु वंशस्थ मुदीरितम जरौ। यहाँ पर महाकवि भारवि ने युधिष्ठिर को एक कुशल राजनीतिज्ञ के रूप में प्रस्तुत किया है। शत्रु पर आक्रमण करने से पहले युधिष्ठिर गुप्तचर के द्वारा शत्रुओं की, शत्रु दुर्योधन की समस्त गतिविधियों का पता लगाता है। गुप्तचर के प्रतिवेदन को वह एकांत में सुनता है और उस प्रतिवेदन पर विचार करने और भविष्य की रणनीति तय करने के लिए वह अपने प्रज्ञावान भाइयों की मंत्रणा लेना आवश्यक समझता है। पर्याप्त मंत्रणा के बाद ही निर्णय लेना युधिष्ठिर की बुद्धिमत्ता और उसकी नीति कुशलता का संकेतक है। प्रथम सर्ग का पूर्वार्ध यहाँ समाप्त होता है, जिसमें महाराज युधिष्ठिर द्वारा प्रेषित गुप्तचर किरात शत्रु दुर्योधन की शासन व्यवस्था का संपूर्ण वृत्तांत धर्मराज युधिष्ठिर को निवेदन करता है और पुरस्कार प्राप्त करके चला जाता है। यहीं से सर्ग का उत्तरार्ध प्रारंभ होता है। इस भाग का यह पद्य प्रस्तावना स्वरूप है। इति शुभम।